हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके चैनल SRS Learning में। बेटा ये हमारी हिंदी की बेटा सिक्स्थ क्लास की, कौन सी सिक्स्थ क्लास की वर्कशीट है। वर्कशीट का जो नंबर है जिसको हम कार्यपत्रक बोलते हैं वो है 26 और हमारी जो तिथि है वो है 24 दिसंबर 2020। हम्म, इसमें जो हमारा पाठ चल रहा है ऐसे ऐसे एकांकी, इसका आज छठा भाग है। ठीक है, हमें क्या पढ़ा था कि हमने अब तक जो पढ़ा था वो मैं आपको बता देती हूँ। ठीक है कि एक बच्चा होता है वो क्या अपने पापा के साथ जा रहा होता है, उसके अचानक से पेट में दर्द हो, हो जाता है, लेकिन वो पेट में दर्द को कहता है कि मेरे ऐसा ऐसा हो रहा है। जो भी उसे पूछता है, मम्मी पूछती है, उसके पापा पूछते हैं, डॉक्टर पूछता है, वो क्या हर बार ये जवाब देता है कि ऐसे ऐसे हो रहा है। तो उसकी मम्मी जो है बहुत ही चिंता में आ जाती है और वो डॉक्टर को फ़ोन करती हैं, वैद्य को फ़ोन करती हैं। ठीक है, तो उसके आगे की ये कथा है कि पिछले कार्यपत्रक में हमने जाना कि मोहन के पेट दर्द ऐसे ऐसे जानने के लिए डॉक्टर जी ने ऐसे ऐसे जानने के लिए डॉक्टर ने अलग अलग बीमारी की आशंका व्यक्त की कि उन्होंने अलग अलग बीमारी पूछी कि तुम्हारा ये हो सकता है, कब्ज है, तुम्हारी हवा भर गई, मतलब बहुत सारी जो है उन्होंने बीमारी के नाम लिए। और दुकान से दवा भेजता हूँ कहकर चले गए थे। तभी पड़ोसन आती है, मतलब जैसे होता है ना कि भाई पता लगता है कि हमारे भाई पास पड़ोस में कोई बीमार है तो जैसे हम चले जाते हैं, ऐसे ही क्या है उनके भी कोई पड़ोसन आती है। पड़ोसन के आने पर वहाँ क्या क्या हुआ, आओ इस कार्यपत्र में पढ़ते हैं। अब क्या है, डॉक्टर आते हैं, डॉक्टर मतलब डॉक्टर चला जाता है, माँ बोतल उठा, वो डॉक्टर कहता है ना कि मैं पुड़िया भेजता हूँ, उसको गर्म पानी से पिलाना और गर्म पानी की बोतल से भी सेकना, ठीक है। और पड़ोसन आती है, पड़ोसन क्यों मोहन की माँ, कैसा है मोहन? माँ कहती है फिर आओ जी रामू की काकी, पहले ऐसे ही बोलते थे कि उसकी काकी उसकी माँ, ठीक है। कैसा क्या होता, लोचा लोचा फिरे है, जाने वह ऐसे ऐसे दर्द क्या है, लड़के का तो बुरा हाल कर दिया। पड़ोसन कहती है फिर ना जी इतनी नई नई बीमारियां निकली हैं, देख लेना यह भी कोई नई नया दर्द होगा। राम मारी बीमारियों ने तंग कर दिया, नए नए बुखार निकल आए। वह बात है कि खाना पीना तो रहा ही, वो कहते हैं कि मतलब इतनी नई नई बीमारियां आ गई हैं अब तो वो कहते हैं कि खाना पीना तो रहा ही नहीं है, कि कहते हैं ना कि खाना पीना तो रहा ही नहीं, हर किसी में तो मतलब इंजेक्शन लगा के करते हैं, जैसे नॉर्मल हम लैंग्वेज में बात करते हैं ऐसे ही क्या है ये भी बात करती हैं। फिर माँ कहती है कि डॉक्टर कहता है कि बदहजमी है, वो कहते वो कहती है कि डॉक्टर कह रहा है बदहजमी है, आज तो रोटी भी उनके साथ खाकर गया था। मतलब वो कहता है कि डॉक्टर तो कह रहा है कि बदहजमी, लेकिन खाना तो वो उसका अपने पापा के साथ खाया था, वहाँ भी कुछ नहीं खाया, आजकल तो बिना खाए बीमार होती हैं जी। बाहर से आवाज़ आती है मोहन मोहन। फिर मास्टर जी का प्रवेश होता है। माँ, ओह मोहन के मास्टर जी, पुकार कर आ जाइए। फिर वो कहते हैं बाहर से जैसे आवाज़ लगा देते हैं भाई, पहले क्या होता कि पहले मतलब अब भी क्या होता है कई घरों में कि पहले से ही बाहर से आवाज़ लगा देते हैं कि हम आ रहे हैं, ठीक है ना। इस वजह से उन्होंने मास्टर जी ने भी आवाज़ लगाई ओ मोहन मोहन। तो इसमें कि जब हम ला अब जब नेक्स्ट वर्कशीट में पढ़ेंगे हम तो उसमें हम ये जानेंगे कि उसके मास्टर जी आए हैं और वो क्या कहते हैं। अब तक हमारा ये कि मास्टर जी आ चुके हैं। अब हम इसके क्वेश्चन पे आते हैं बेटा कि ऐसे ऐसे जानने के लिए पड़ोसी ने कौन कौन सी बीमारियों की जो आशंका व्यक्त करी। तो हम कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को कि पड़ोसी ने किसी नई बीमारी या नए दर्द के साथ साथ नए बुखार होने की आशंका क्या करी थी, जताई थी, ठीक है। तो हम इस तरीके से अपना फर्स्ट क्वेश्चन लिखेंगे बच्चे, आप भी इस तरीके से लिखना। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पाठ में आए वाक्य जैसे लोचा लोचा फिरे है के, के <coughs> सॉरी के बदला ढीला ढीला हो गया, मतलब इसका दोनों का मतलब एक ही है, या बहुत कमज़ोर हो गया लिखा जा सकता है। लेकिन लेखक ने संवाद में विशेषता लाने के लिए बोलियों के रंग रंग का, रंग ढंग का उपयोग किया। मतलब उसने कहा कि मतलब उसी बोली को जिस बोली में जैसे मतलब हर किसी की प्रदेश की अलग बोली होती है ना, उस बोली को उसने उसी रंग में दिया है। तो इस पाठ में इस तरह की अन्य पंक्तियाँ भी हैं, जैसे इतनी नई नई बीमारी निकली है, राम मारी बीमारी तंग कर दिया है, तेरे पेट में तो बहुत बड़ी दाढ़ी है। अनुमान लगाओ कि इन पंक्तियों को दूसरे, अब हमें अनुमान लगाना है कि अगर हम इन पंक्तियों को दूसरे ढंग से लिखते तो हम किस प्रकार से लिखते, ये भी आप बच्चे आपके लिए हमने लिख के रखा है। ये रहा, ठीक है। ये आपका सेकंड क्वेश्चन है कि इन पंक्तियों को दूसरे ढंग से इस प्रकार लिखा जा सकता है। कैसे कि इतनी इतनी नई बीमारी बीमारी निकलना है, इसको हम लिख सकते हैं कि इतनी नई नई बीमारियां हो रही हैं या आजकल कई बीमारियां हो रही हैं, लिखा जा सकता है। तो उसको दो प्रकार से लिखा जाता है, एक तो इतनी नई नई बीमारियां हो रही हैं या आजकल कई बीमारियां हो रही हैं। अब है कि राम मारी बीमारियों ने तंग कर दिया, इसको कैसे लिख सकते हैं हम? इसको लिख सकते हैं कि कष्ट देने वाली बीमारियों ने परेशान कर दिया है, या हम दूसरे तरीके से लिख सकते, लिख सकते हैं कि बहुत सी बीमारियों ने दुखी कर दिया है, ठीक है। और तीसरा कौन सा था हमारा कि तेरे पेट में बहुत दा, बड़ी दाढ़ी आ गई है, इसका क्या मतलब है कि तू तो बहुत झूठ बोलता है या तू बड़ा कपटी है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इस तरीके से हम ये बच्चे लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमारा ये सेकंड क्वेश्चन हो गया। अब हम चलते हैं आगे। अब क्या है कि संकट के समय पुलिस से तुम कैसे बात करोगे, संवाद के रूप में लिखना है कि भाई कोई संकट आ गया, तुम पुलिस को फ़ोन करते हो या आपस आमने सामने बात करते हो, तब आप कैसे लिखोगे वो भी आपके लिए लिखा गया है। ये रहा आपका, ठीक है। ये देखो पुलिस से संवाद है हमारा, ठीक है। पुलिस से बातचीत, स्वयं मतलब स्वयं मतलब आप हैं ये। हेलो, इंस्पेक्टर बोलता है हेलो, स्वयं मतलब आप। हेलो सर, ये पुलिस स्टेशन है। इंस्पेक्टर बोलता है हेलो, हाँ मैं इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर का नाम आएगा, इंस्पेक्टर कुछ भी हो सकता है, इंस्पेक्टर शर्मा हो सकता है। मैंने डैश डैश इसलिए छोड़ दिया क्योंकि आप कोई भी अपनी मर्जी से भर सकते हैं कि आप, मैं इंस्पेक्टर खान बोल रहा हूँ, ठीक है, कुछ भी आप बोल सकते हैं, मैं इंस्पेक्टर सिंह बोल रहा हूँ, वो आपकी मर्जी है आप क्या लिखना चाहते हैं। या पूरा नाम भी लिख सकते हैं कि मैं इंस्पेक्टर लालू सिंह बोल रहा हूँ, राम प्रसाद बोल रहा हूँ, कुछ भी बोल रहा हूँ। कहिए आप, आपने कैसे फ़ोन किया, फिर आप बोलते हैं कि नमस्ते सर, मैं, मैं मतलब आपका यहाँ पे नाम आएगा, जैसे आपका नाम कुछ भी हो सकता है, आपका नाम आपका नाम राहुल हो सकता है, ठीक है, आप, आपका नाम सना हो सकता है, आपका नाम पिंकी हो सकता है, जो भी आपका नाम है वो आपको यहाँ पे लिखना है। इसलिए ही मैंने जगह छोड़ी ताकि आप अपना नाम लिख सकें, ठीक है। फिर आपने नाम लिख दिया। मेरे पड़ोसी के मकान में चोरी हो गई है, यहाँ का पता अब आप अपने पड़ोसी के पता देंगे, जैसे आप बताएंगे कि रोहिणी में आता है उनका पता, ठीक है, आप हिंदी में लिखेंगे इसको, ठीक है, रोहिणी में आता है, रोहिणी में आता है, या कबीर नगर में आता है, ठीक है, या आपका नागलोई में आता है, वो आप पता लिखेंगे। कृपया शीघ्र पहुंचने का कष्ट करें। इंस्पेक्टर कहते हैं कि मैं जल्द ही आपके बताए पते पर पहुंच रहा हूं, आप परेशान ना हो। फिर वो कहते हैं कि जी धन्यवाद, ठीक है। तो ये हमारा किन किस प्रकार से क्या है, हमें ये ना थोड़े बहुत हमें संवाद आने भी चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माँ ने पड़ोसन को मोहन के बारे में क्या क्या बताया था। हमारा फोर्थ क्वेश्चन को कौन सा ये रहा कि माँ ने पड़ोसन को, एक मिनट, कि माँ ने पड़ोसन को मोहन के बारे में ये बताया कि वह बहुत कमज़ोर हो रहा है और डॉक्टर साहब बदबजी में कह रहे हैं। आप ये भी लिख सकते हैं कि उसका हाल जो है बेहाल हो रहा है, ये भी लाइन लिख सकते हैं कि वो कमज़ोर हो रहा है, साथ में उसका जो हाल है बेहाल हो रहा है और डॉक्टर ने उसको बदहजमी बताई है, ठीक है बच्चों। तो ये आपकी बेटा सिक्स क्लास की Worksheet है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। तो बच्चे लाइक का बटन दबा के हमें ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी। और उन बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया कि जो हमारे जो हमारे लिए सब्सक्राइब कर रहे हैं, हमारा वीडियो देख रहे हैं, सराह रहे हैं, उसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और बच्चों, उन बच्चों का स्वागत है जो हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ आप जाके सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा ताकि जब हम कोई वीडियो डालें तो आपके पास मिनटों में, आपके पास मिनटों भी नहीं, चंद सेकंड में पहुंच जाए, ठीक है। चलो बच्चों, मिलते हैं आगे की Worksheet के साथ। यही उम्मीद है आप पढ़ेंगे अच्छे से। और बेटा कोविड नाइन्टीन से बच के रहिएगा, बहुत खतरनाक बीमारी है। सैनिटाइज का यूज़ कीजिए, अपने हाथों को लगातार पानी और साबुन से धोइए, मास्क लगा के जाइए कहीं जाना है तो, और दो गज दूरी का ध्यान रखें, ठीक है। चलो बच्चों, बाय।